दिल्ली का लाल किला अपनी खास पहचान रखता है इस किले का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है जब यहां से सुतंत्रता दिवस पर तिरंगा फैराया जाता है लाल किले से फाराय गया तिरंगा देश की गवराव गाथा गाता हुआ प्रतीत होता है लेकिन तिरंगे को हर साल इसी किले से फाराते हुए देखने पर क्या कभी आपके मन में ये सवाल आया कि तिरंगा हमेशा लाल किले से ही क्यों फाराया जाता है जबकि ऐसी बहुत से महान इमारते हैं इस देश का गवरव बढ़ा रही है ऐसे में इस सवाल का जबाब जानने के लिए आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं आपको बता दे कि लाल किला एक ऐसी इमारत है जो मुगल काल से लेकर आजादी के दौर तक की बड़ी घटनाओं की गवाह रही है इस एतिहासिक इमारत की बुनियाद 1649 में मुगल बाशाह शाह जहां ने रखवाई थी इस इमारत के निर्मार में 9 साल का समय लगा इस किले का रंग हमेशा से ही लाल नहीं था बलकि इसके निर्मार के समय ये किला लाल और सफिद रंग में बनवाय गया था जो शाह जहां के पसंदिदा रंग थे उस समय इस किले का नाम किलाए मुबारक रखा गया था समय बीतने के साथ किला अपनी चमक खोने लगा इसलिए अंग्रेजों के शासन काल में इस पर लाल रंग करवा दिया गया और तब से इस किले का नाम लाल किला रख दिया गया 1857 में प्रथम सुदंतता संग्राम के दौरान अंग्रेजों ने सुद्दता सिनानियों पर जुल्म ढहने के लिए इस किले के कई हिस्से जमी दोज करके वहां सेना की बैरके और दफ्तर बना दिये थे अंग्रेजों ने इस किले में मुगल सामराजी के आखरी बाशा बहादूर शाज जफर को कैद कर लिया था मुगल संतनत के शासन काल से लेकर ब्रिटिश शत्ता के प्रभाव को करीब से देखने वाले इस किले ने भारत देश के बहुत से अच्छे और बुरे घटना क्रमों को देखा इसलिए आजाद भारत की शान तिरंगे को फाहराने के लिए इसका चुनाव किया गया भारत की आजादी के बाद लाल कीले की प्राचीर से सबसे ज़्यादा सत्रा बार तिरंगा फाहराने का सौभाग्य भारत के पहले प्रधानमंतरी पंडित जवाहला नहरू को मिला आपके इस ख़बर पर क्या राय है हमें नीचे कमेंट के जरिये जरूर बताएं और इस ख़बर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें दडेली न्यूजरूम से बिनित राय की रिपोर्ट